आज के इस वीडियो का टॉपिक है speed control method of DC motor. इस वीडियो में हम जानेंगे फील्ड की मदद से हम कैसे DC motor को स्पीड को हम कंट्रोल कर सकते हैं और Voltage Control की मदद से कैसे हम DC motor के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो पिछला वीडियो में हमने क्या देखा था, आर्मेचर कंट्रोल की मदद से हम कैसे DC motor के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम फील्ड को देखेंगे और उसके बाद हम देखेंगे Voltage Control में। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं या फिर आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने क्या किया था पिछले वीडियो में 220 वोल्ट मैंने सप्लाई वोल्टेज दे दिया था, ठीक है। तो 220 वोल्ट मैंने यहाँ पर सप्लाई दे दिया, लेकिन यहाँ पर मैंने क्या कर दिया देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक आर्मेचर है और एक फील्ड कॉइल है, लेकिन फील्ड कॉइल के साथ मैंने एक वेरिएबल रेजिस्टेंस कनेक्ट किया है। वेरिएबल रेजिस्टेंस 10 ओम से लेकर 100 ओम तक वेरी हो सकता है। फील्ड कॉइल जो है उस, उसका रेजिस्टेंस मैंने मान लिया है 110 ओम। अब यहाँ पर मैं जितना भी जितना भी आपको बताऊंगा सब कुछ एक एग्जाम्पल है, ठीक है, आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं सिर्फ, इसलिए मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है, और कुछ नहीं। तो अब देखो सीरीज में क्या होता है, रेजिस्टेंस जुड़ जाता है, तो फील्ड कॉइल का रेजिस्टेंस कितना है 110 ओम, ठीक है। अभी वेरिएबल रेजिस्टेंस का वैल्यू है 10 ओम, तो 110 एंड 10 ओम जब एक साथ जुड़ जाएगा तो क्या होगा 120 ओम। अब करंट निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है, I is equal to V by R। तो 220 वोल्टेज यहाँ पर सप्लाई है। अब रेजिस्टेंस हमारे पास कितना है 120 ओम, तो करंट कितना फ्लो होना चाहिए 1.83 एम्पियर करंट इस फील्ड कॉइल के अंदर से फ्लो होना चाहिए। अब जैसे इस फील्ड कॉइल के अंदर से करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, इस इस फील्ड कॉइल के अंदर एक फ्लक्स क्रिएट होगा। अब ये फ्लक्स किसके ऊपर डिपेंड करता है, फ्लक्स डिपेंड करता है करंट के ऊपर, करंट कितना फ्लो हो रहा है, करंट के साथ फ्लक्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर करंट बढ़ेगा तो फ्लक्स बढ़ेगा, अगर करंट घट जाएगा तो फ्लक्स भी घट जाएगा, ठीक है। ये तो आप समझ गए। अब स्पीड का फॉर्मूला देखते हैं, speed equal to E B by मतलब back E M F by field flux, ठीक है। अब बैक ईएमएफ को हम इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि V minus I A into R A, इस तरह भी हम बैक ईएमएफ को देख सकते हैं, ठीक है। तो N is equal to V minus I A into R A by field flux. अब देखो यहाँ पर वोल्टेज कांस्टेंट है, आई ए यहाँ पर कांस्टेंट है एंड रेजिस्टेंस आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस है वो भी कांस्टेंट है, क्योंकि आर्मेचर के साथ कोई भी हम छेड़छाड़ कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पर वोल्टेज कांस्टेंट है, आर्मेचर के अंदर से जो करंट फ्लो हो रहा है वो भी कांस्टेंट है और आर्मेचर का रेजिस्टेंस जो है कांस्टेंट है, तो ऊपर वाला सब कुछ यहाँ पर कांस्टेंट है, ठीक है। लेकिन फील्ड फ्लक्स के साथ अब जो स्पीड का रिलेशन वो क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसका मतलब क्या है, अगर फील्ड फ्लक्स इंक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, स्पीड डिक्रीज हो जाएगा। अगर फील्ड फ्लक्स डिक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, स्पीड इंक्रीज हो जाएगा। अब फील्ड फ्लक्स किसके ऊपर डिपेंड करता है, करंट के ऊपर। फील्ड कॉइल से कितना करंट फ्लो हो रहा है, अगर फील्ड कॉइल से कम करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, फील्ड कॉइल का जो फ्लक्स है वो कम प्रोड्यूस होगा, ठीक है। अगर फील्ड फ्लक्स कम प्रोड्यूस होगा तो क्या होगा, इसका स्पीड इंक्रीज हो जाएगा, मतलब रेटेड जो स्पीड है उससे भी इसका स्पीड इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हमने क्या किया, एक वेरिएबल रेजिस्टेंस लगाया है। अब वेरिएबल रेजिस्टेंस जैसे ही हम धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, फील्ड कॉइल का जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस भी धीरे धीरे इंक्रीज हो जाएगा। अगर रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर वोल्टेज कांस्टेंट है, अगर रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, करंट डिक्रीज हो जाएगा। अगर करंट डिक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, फील्ड कॉइल का जो फ्लक्स है वो भी डिक्रीज हो जाएगा। अगर फील्ड कॉइल का फ्लक्स डिक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, इसका स्पीड इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो Field control की मदद से हम रेटेड स्पीड से भी ज़्यादा स्पीड हम मोटर की बढ़ा सकते हैं। तो Field control ऐसे ही काम करता है। अब Voltage Control की बात करते हैं, हम Voltage control method कैसे काम करता है वो देखते हैं। Voltage control method देखो क्या होता है, कुछ भी कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ हम क्या करेंगे, जो सप्लाई है उस सप्लाई वायर के साथ एक सीरीज में एक वेरिएबल रेजिस्टेंस को हम कनेक्ट कर देंगे। तो क्या होगा, अगर रेजिस्टेंस कम हुआ, अगर वेरिएबल रेजिस्टेंस का वैल्यू अभी कम है तो क्या होगा, करंट ज़्यादा फ्लो होगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम क्या करेंगे, इस वेरिएबल रेजिस्टेंस का वैल्यू जैसे ही इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा हो जाएगा। मान लो अभी वेरिएबल रेजिस्टेंस जीरो पर सेट है तो क्या हो रहा है, मोटर में 220 वोल्ट सप्लाई, 220 वोल्ट सप्लाई मोटर में कांस्टेंट जा रहा है। तो क्या हो रहा है, मोटर अभी 1000 आरपीएम पे मोटर घूम रहा है मान लो, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है इसका वैल्यू धीरे धीरे इंक्रीज करूंगा, 100 ओम तक इसका वैल्यू इंक्रीज हो सकता है। एग्जाम्पल है सिर्फ, जैसे ही मैं इंक्रीज करूंगा तो क्या होगा, इस रेजिस्टेंस के ऊपर वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा होगा। पहले जो 220 वोल्ट हमने सप्लाई दिया था वो 220 वोल्ट डायरेक्ट मोटर में जा रहा था, लेकिन जैसे ही वेरिएबल रेजिस्टेंस का वैल्यू इंक्रीज होगा तो क्या होगा, इस रेजिस्टेंस की वजह से इस रेजिस्टेंस के ऊपर एक वोल्टेज ड्रॉप होगा। अब 220 वोल्टेज से मान लो 100 वोल्टेज इस रेजिस्टेंस के ऊपर ड्रॉप हो गया। अब मोटर में तो कितना वोल्टेज जाएगा, 120 वोल्ट मोटर में जाएगा, ठीक है। अगर मोटर में वोल्टेज ही नहीं जाएगा तो मोटर घूमेगा कैसे? अगर मोटर में वोल्टेज नहीं जाएगा तो आर्मेचर के अंदर से करंट फ्लो ही कम होगा। अगर मोटर में वोल्टेज कम जाएगा तो क्या होगा, आर्मेचर के अंदर से करंट कम फ्लो होगा। अगर आर्मेचर के अंदर से करंट कम फ्लो होगा तो क्या होगा, मोटर घूमेगा नहीं घूमेगा, मोटर का जो स्पीड है वो स्पीड धीरे धीरे घट जाएगा। तो वोल्टेज अगर घट जाएगा तो स्पीड भी घट जाएगा, अगर वोल्टेज बढ़ जाएगा तो क्या होगा, मोटर का स्पीड भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो Voltage control method कुछ भी नहीं है, एकदम सिंपल है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया है। अगर आपको लगता है कि ये चैनल आपके लिए सही है तो नीचे वाला जो सब्सक्राइब बटन है उसे आप दबा सकते हो, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो बनाऊंगा और सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा।